Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। कैसे हैं आप लोग? ठीक है, बढ़िया है, मजे कर रहे होंगे, एकदम ज़मीं आसमां सबको उखाड़ के फेंक रहे होंगे। चलिए चैप्टर नंबर थ्री, न्यू चैप्टर है, इसलिए तो इतना खुश हूँ। सो, ये चैप्टर का नाम है Chalcolithic villages in India. आप देख रहे हैं कैसे जा रहा है। पहले फर्स्ट फार्मर्स आए, फिर फर्स्ट सिटी आए, फिर चालकोलिथिक एज आए। अब आप लोग को लगेगा कि विलेज क्यों, पहले फार्मर तो विलेज तो वहां पे भी था, फिर सिटी, फिर वापस से विलेज। तो ऐसे नहीं देखना है विलेज सिटी विलेज सिटी, आपको ऐसे देखना है कि हम पीछे से आगे आ रहे हैं। जैसे कि आज दो हज़ार बीस है गाइस, हम यहां पे कहीं से शुरू किए थे फर्स्ट फार्मर से, फर्स्ट एफ एफ फार्मर। उसके बाद हमने देखा हड़प्पा फर्स्ट सिटी। अब हम देख रहे हैं चालकोलिथिक विलेजेस। जी हाँ, ये बाद में आए थे, चालकोलिथिक बाद में आया था, भले विलेज है। चालकोलिथिक मतलब ब्रॉन्ज एज, ब्रॉन्ज एज को बोलते हैं, जब ब्रॉन्ज की खोज हो चुकी थी। आप कमेंट करके मुझे बताइए पहले कॉपर मिला था कि ब्रॉन्ज। ये आपको सिक्स सेवन्थ में ऑलरेडी आपके स्टेट बुक में पढ़ाया जा चुका है। मेक श्योर गाइस आप कमेंट करें प्लीज, रिक्वेस्ट। चलिए अब इसी तरह से हम आगे बढ़ेंगे और धीरे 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 आज की तरफ आ जाएंगे और जानेंगे आज की जो जड़ें हैं वो पास्ट में क्यों है गाइस। ठीक है, चलिए इसे इरेज कर दूं, कर देता हूं। कौन है बताने वाला, कभी रहेंगे हम सब साथ में तो जरूर बताना। चलिए ठीक है, मजा आएगा, चैप्टर बहुत बढ़िया है। Rather than just by hearting the facts, make it interesting and learn. देखिए फैक्ट्स तो याद ही करने पड़ते हैं, मैं भी ये सब समझ चुका हूं, झूठ नहीं बोलूंगा कितना भी कर, लेकिन स्टोरी याद रह जाती है। जो स्टोरी आपको बताता हूँ स्टोरी ही याद रह जाती है। Chalcolithic Period in India, क्योंकि वर्ल्ड में भी था, लेकिन हम बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ हमारे प्यारे भारत की। When the mature, जब असली अर्बन हो चुका था हड़प्पन सिविलाइजेशन। जैसे कि आप लोग अभी जो मुंबई के आजू बाजू होंगे वो जानते होंगे जो नाला सोपारा जोन, विरार जोन, ये पहले एक टाइम पे विलेज थे। मुंबई एक्चुअली भाईंदर तक है, चर्च गेट टू भाईंदर, इसकी सीमाएं सीमित हैं, लेकिन इसके आजू बाजू भी गांव शहर बसने लगे। तो ये गांव जो पहले थे ये अब शहर हो चुके हैं। तो आप लोग समझिए, देखिए विलेज के बाद वो क्या हो जाता है, थोड़े दिनों के बाद सिटी हो जाता है। ठीक है, सिटी के बाद मेगा सिटी, फिर बहुत बड़ी मेट्रोपॉलिटन सिटी हो जाती है। मेट्रोपॉलिटन के बाद मेगा, मेगा में जहाँ रहती है जहाँ पे एक करोड़ लोग रहते हैं जो सिटी में। इंडिया में मुंबई एक मेगा सिटी है।
चलिए, सो इसी तरह से हड़प्पा में जो अर्ली हड़प्पा है, फिर मच्योर हड़प्पा है, फिर लेट हड़प्पा है, तो तीन स्टेज में पढ़ते हैं इसे हम। सो मच्योर वाला जो बीच वाला था वो सिटी बन चुका था। Collapsed completely the people of, तो देखिए ये खत्म हुआ एक्चुअली। हाँ ये बात ध्यान रखना है। अब आप लोग बोलोगे ऐसे नाला सुबह नहीं, उनके बारे में बात अलग है, हम हड़प्पा की history और उससे रिलेटेड बात जो हो चुकी है वो जानेंगे। हड़प्पन सिविलाइजेशन खत्म हुआ, जी हाँ। कुछ लोग बोलते हैं फ्लड आया, कुछ लोग बोलते हैं कि जो आर्यंस थे जो वेस्ट से आए थे, यूरोप से आए थे, उन्होंने मार डाला उन्हें लड़ाई में। हम सीधे साधे थे और हमारे हथियार भी इतने अच्छे नहीं थे, तो आप बोलोगे कि सीधे साधे हैं तो सब लोग मजा लेके चले जाते हैं। जी हाँ, ये बात सच है, तो ये बात ध्यान रखना है। The people of late Harappan cultures who had settled on the river, on the ruins of mature Harappan cities had to migrate elsewhere. Remains मतलब आप लोगों को बता दूं क्या, बता देता हूं। चलिए, हड़प्पा सिविलाइजेशन है ना, एक सेकंड ये खुल जाए। जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है गाइस, ये एक्चुअली में आप देखोगे ना, सात एक जगह पाया गया मोहनजोदाड़ो में। देखिए ये पहला समझिए लेयर था, यहाँ घर बसे थे समझिए, यहाँ वहाँ घर थे सब, तो ऐसा एक घर था। तो ये समझिए बाढ़ आया तो ये दब गया पूरा, बाढ़ आया तो ये पूरा दब गया, तो इस पर मिट्टी डाल देते हैं। चलिए बातों पे भी और इनके पे भी, तो इस तरह से पूरी मिट्टी के नीचे ढकी थी, ठीक है। लेकिन जब ये लोग वापस घर बना रहे थे ना गाइस, सेम पैटर्न पे ही बनाते थे, सेम ऐसा ही घर बना रहे थे, सेम यहाँ पे घर था तो यहाँ पे पिलर, यहाँ पे पिलर था, तो ऐसा ही। फिर बाढ़ आई, क्योंकि बाढ़ बहुत आती थी उधर, वापस से मिट्टी की लेयर चल गई इसी पे, अब ये नहीं दिख रहा है। अब फिर जब ये लोग घर बनाना, सेम जगह पे सेम पैटर्न बनाए, यहाँ पे पिलर्स थे तो पिलर्स ऐसे, तो ये इस तरह के लेयर, सात लेयर पाए गए, सात लेयर सेम सेम पैटर्न पे, है ना। इंटरेस्टिंग बात गाइस, प्लीज बताइए, ऐसी बातें लाता हूं आप लोग के लिए, तो आप लोग का भी फर्ज नहीं, एक्चुअली एक हेल्प होगा हमारे लिए कि शेयर करिए इसे, व्हाट्सअप इंस्टाग्राम पे शेयर कर डालिए, इसे बूम कर दीजिए एकदम। तो सेवन लेयर्स पाए गए और ये फ्लड के बाद हो रहा था। तो ये बोलता है, ये क्या दिखाता है, इसका मतलब क्या होता है कि हम लोग कंजर्वेटिव थे। तो आज जो लोग बोलते हैं कि हम कंजर्वेटिव नहीं है ऐसा, तो हम कंजर्वेटिव थे। देखिए अब इसका पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है ना। हम लोग कंजर्वेटिव इस ऐसे नहीं डिबेट करना है, सब लोग क्या कंजर्वेटिव सोचते हैं, एकदम कर दो कंजर्वेटिव नहीं हो, नहीं, कंजर्वेटिव रहने के फायदे भी थे ना हमको। देखो हर बार नई टेक्नोलॉजी इवॉल्व नहीं करनी, सेम पैटर्न पे घर बनाना था, हमको ज्यादा मगजमारी हर साल नहीं करना था। और दूसरी चीज, हमारी सोसाइटी अच्छी थी इसके, इसलिए तो कल्चर यहाँ तक चल रहा है, आज तक ऐसे ही घर बन रहे हैं हमारे पास। तो इस बात को ध्यान रखते हैं आपको कि कंजर्वेटिव होना अच्छी या बुरी, कोई भी चीज खराब अच्छी सोसाइटी डिसाइड करती है। अगर आप जीत गए तो आपकी वो क्वालिटी सही थी, आप हार गए तो आपकी वो क्वालिटी खराब है। लेकिन हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन चल रही है आज तक, उनके घर जो है आज तक आप लोग ने सेकंड चैप्टर पढ़ा होगा तो जान गए होंगे कि सेम पैटर्न फॉलो हो रहा है, तो हम लोग जीते हैं कंजर्वेटिज्म के बाद से।
हम अगर अपने कुछ चीज़ें नहीं करने देते हैं तो वो चीज़ सही है। कुछ है डिबेटर्स अभी भी अगर सुनेंगे तो वो बोल देंगे कि कंजर्वेटिव होने से क्या क्या होता है नुकसान मालूम है बेटियों बहुओं को। मैं वो बात नहीं बोल रहा हूँ, मैं चेंज के खिलाफ नहीं हूँ, चेंज होते रहिए, लेकिन ये बोलना कि इंडस वैली सिविलाइजेशन कंजर्वेटिव थी इसलिए उनका नुकसान हुआ, no no I am against that. तो समझ चुके हो। अब लेट जो हो रहा है उनके रिमेन्स पे ही बन रहे थे, ये जो बचे थे उन्हीं पे बन रहे थे। The urban Harappa and late Harappa dispersed. तो देखिए यहाँ पे फ्लड आ चुका था, तो ये लोग क्या करते थे, शायद से किसी कभी कभी जोन छोड़ देते थे, समझिए यहाँ पे घर बनाए थे तो अब इसको छोड़ के कहीं और बना रहे थे, लेकिन पा-, घर का मॉडल सेम था। Wherever these people reached, new rural culture came into being. तो बोलते हैं अब जब यहाँ गए ये, अब सिटी में क्या आता है, देखिए सिटी में क्या होता है, कारखाने होते हैं, इंडस्ट्री होती है, रोड्स होते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर होता है। अब इतना जल्दी थोड़ी वहां पे खड़ा कर देंगे बिना पैसा, बोलेंगे जितने की मुर्गी नहीं उतने का मसाला डाल दिया उसके अंदर। तो इसी तरह से अब नए जगह जाएंगे तो पूरा सिटी बना देंगे, नहीं ना भैया, चाइना थोड़ी है। इतना पैसा रहता तो देख रहे हैं चाइना जहां नहीं है सिटी वहां पे भी सिटी, तो उसे कोई खरीद नहीं रहा तो उसे क्या बोल देते हैं, घोस्ट टाउन। और उसकी मर्जी से इंडिया में एक भी घोस्ट टाउन नहीं है। इंडिया में आप जगह दो इंडिया ले लेंगे लोग, हमारे लोग लाइक रेडी दो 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 दो, हमारे यहाँ घोस्ट टाउन नहीं है। समझ रहे हैं मेरी बातों को, भावनाओं को समझिए। थोड़ा मजाक करता रहता हूँ, थोड़ा सा टोन, ताकि लेक्चर में इंटरेस्ट बना रहे। और ये कई बार मैं बोल चुका हूँ, लेकिन बोलता भी रहूंगा, because sometime our channel is small, so many people come, so they will thinking like he is what he is doing. So guys tone तो ऐसे ही बोल सकता हूँ और सीरियस टोन रख के भी मैं इस सारी चीज़ों को पढ़ा सकता हूँ कि देखिए गाइस ऐसा हुआ था। मुझे लगता है इसमें भी थोड़ा इफेक्ट आ ही जा रहा है, लेकिन फिर भी और पीछे जाऊँ और सीरियस हूँ तो मज़ा नहीं आएगा, इसको मैं इम्पैक्ट नहीं क्रिएट कर पाऊंगा। ठीक है गाइस, सो जैसे पॉइंट्स हैं, देखिए हम पढ़ते जा रहे हैं, हम लोग कैसे पॉइंट बाय पॉइंट पढ़ते जा रहे हैं। लेट हड़प्पा, हम लोग मीनिंग समझ रहे हैं कि जब आप जब वापस चैप्टर को पढ़ोगे ना आपको मजा आएगा देखना कि बोल आप लोगों के दिमाग में स्टोरी की हाँ एक पहले एक था, पहले सबसे एंड में लेटर था, बीच में मच्योर था और एक अर्ली हड़प्पा था। अर्ली हड़प्पा भी विलेज था, लेटर हड़प्पा भी विलेज था, मिडिल वाला अर्बन था। फिर क्या हुआ, फ्लड आया या तो आर्यंस ने मार डाला, तो उसकी वजह से क्या हुआ, वो लोग वो लोग दूसरी जगह, तो दूसरी जगह गए तो सर ने बोला था जितने की मुर्गी नहीं उतने का मसाला, तो विलेज था, पहले विलेज ही बनेगा। ठीक है, the discipline of architecture, town planning of mature Harappan period was absent in late Harappan settlement. मतलब क्या, जो सिटी लाइक स्ट्रक्चर थे, आप देखो यहाँ पे बिल्डिंग होते हैं।
बिल्डिंग्स हैं अभी मुंबई में से, तो क्या आप जब जहाँ गाँव में जाओगे वहाँ पे बिल्डिंग बनाओगे? जरूरत नहीं है ना, उतने लोग हैं नहीं। जो घोस्ट टाउन का मैं एग्जाम्पल दिया हूँ, प्लीज़ वो चीज़ को रिमेंबर करिए। और जब मैं बोलता हूँ कंजर्वेटिव है, तो जो विलेज के मॉडल ना सेम ही रहेगा, वो टाइप की इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं मिलेगी। बात समझ रहे हैं? वो चीज़ को याद रखना है। अभी आप लोग फैक्ट चेक कर सकते हैं, मोहनजोदाड़ो में मिला था ऐसा। मोहनजोदाड़ो, तो मोहनजोदाड़ो सिटी थी, लोग छोड़ के जाना नहीं चाहते। तो यहाँ पे लोग क्या करते थे, ये हर एक जगह अलग अलग था, तो यहाँ पे दबते थे वापस बनाते थे, दबते थे वापस बनाते थे। तो यहाँ के लोग ऐसे थे। वहीं पे कुछ लोग वहाँ पे माइग्रेट कर गए और माइग्रेशन वाले विलेज लेवल पे वापस चले गए। तो रूरल जो था वो एब्सेंट था, वो सर, कैसे मॉडल थे, मच्योर वाले का सिटी मॉडल था। Establish on the ruins of Harappan cities. The designs found on the burial port pots in cemetery H. Cemetery H बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, ये वर्ड को याद कर लीजिए, नया वर्ड है लेकिन याद रखिए। सिमेट्री एच ये पंजाब में जगह है जो ब्रॉन्ज एज के बारे में बताता है। जी हाँ, at the Harappans were different. Cemetery H मतलब ब्रॉन्ज एज की बात हो रही है। The designs include motifs like sun, moon, fish, deer, peacock. Motifs मतलब क्या होते हैं? डिजाइन्स। जो पॉट्स हैं, ये पॉट्स हैं, इनके ऊपर सन का ये सब जो थे, क्या बोल रहे हैं यहाँ पे डिजाइन। मोटिव्स का मतलब समझिए, मोटिव्स बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। यूपीएससी में एक साल क्वेश्चन आ गया था कि बुद्धिज्म का मोटिव्स के ऊपर, तो बहुत लोग मोटिव्स के मतलब नहीं जानते तो क्वेश्चन छोड़ के आ गए थे, इसलिए आप लोगों को मोटिव्स का मतलब बता रहा हूं, ठीक है। So the these design include which do not occur, कहां पे नहीं अकर कर रहा था? On the mature Harappa. अब मच्योर हड़प्पा क्यों? क्योंकि भाई वो सिटी है ना, वहां पे तो ये सब करेंगे नहीं। आप बताइए, देखिए अब बता रहा हूँ, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, हर सिटी के पीछे रीजन। देखिए ये सिटी है, सिटी में किसकी पूजा होगी? हिंदूज की अगर बात करूँ तो कुबेर की, कुबेर लक्ष्मी। सो यहाँ पे आप क्या पाओगे? यहाँ पे आप डिजाइन्स पाओगे जैसे कि गॉड गॉडेस के यहाँ पे ऐसे these are मतलब इनके अच्छे हैं। लेकिन आप समझिए हम लोग गए वापस विलेज में, विलेज में प्राइमरी एक्टिविटी क्या है? प्राइमरी एक्टिविटी है एग्रीकल्चर। सबसे ज़्यादा क्या करते हैं लोग? एग्रीकल्चर।
सो, ये लोग का भगवान कौन हुए? ये वापस से नेचुरल पावर, नेचर, क्योंकि उसी के सहारे जीना है। तो भगवान और जो डिज़ाइन है वो उसी हिसाब से डिसाइड होगा जिस हिसाब से मेरा रहन सहन है। प्लीज़ ये सब ध्यान रखिए कि कई बार उल्टा होता है, जैसे कि मालूम करता है आप किसी कल्चर के डिज़ाइंस को देख के समझ सकते हो कि वो कल्चर कहाँ पे है, अर्बन है कि रूरल है। तो यहाँ के जो पॉट्स पे डिज़ाइन भी बनी वो सूर्य, चंद्रमा और पिकॉक जैसी चीज़ों की बनी, डियर की, नेचर की, सबकी बनी। प्लीज़ गाइज अच्छा लगा तो लाइक जरूर दबाना। ऑन और वो मच्योर वाला क्यों बार बार बोल रहा हूँ कि वो नहीं बताता तो आप लोग सोचते कि हर जगह अलग अलग था, नहीं, वो कंजर्वेटिव वाला पॉइंट बताना बहुत जरूरी है। On one of the cemetery edge pots dead humans are seen carried by peacock in their stomach. ठीक है, तो ये सब सारी चीजें भी दिखाई जाती थी। तो फिर से आफ्टर लाइफ वो सब, फिर वो सब सारी चीज चलेंगी। आ, कई बार पीकॉक इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे पीकॉक को इंडिया में बोलते हैं जिस गांव में दिखती है पीकॉक को गांव में ही देखते हैं, वो गांव बहुत ज़्यादा फ्लरिश होता है, वहाँ पे जो लक्ष्मी बोलते हैं उसका वास होता है। क्या आपके गांव में पीकॉक दिखता है और आपका गांव रिच है? देखना एक बार। In brief the characteristics of the late late Harappan were different. ठीक है, तो गाइस वीडियो को शॉर्ट रखते हैं। नेक्स्ट लेक्चर बहुत इंटरेस्टिंग टाइम। I consider first chapter second chapter से भी ज्यादा इंटरेस्टिंग ये चैप्टर है, क्योंकि कुछ बहुत सारी नई चीजें हम लोग गांव शहर गांव फिर जा रहे हैं। इसी तरह से आप देखोगे क्या मालूम जो सिटी है आज की ये खत्म हो जाए। जी हाँ, मैं यही चीज बताना चाह रहा हूँ, जो आज का सत्य है, आप लोग हम लोग आज का ट्रुथ मान रहे हैं, वही सच कंटिन्यू नहीं हो सकता। ये तो हमारी होप है ना कि ऐसा ही होगा, लेकिन वैसा कभी-कभी होता नहीं है। इसलिए जैसे कई बार अमीर लोगों को अपना अगर जब शेयर मार्केट में लूज करने के बाद बड़े बंगलों से छोटे घर में आना पड़ता है, इसी तरह से हड़प्पा मैच्योर होने के बाद विलेज में गया था। इसी तरह से आज की जो स्थिति इसकी सच्चाई है, क्या हम लोग कल को विलेज भी हो सकते हैं। इसी तरह हमारी ज़िंदगी है कि अगर आज हाई है तो कल लो हो सकता है। तो I always see a dialogue, always hope for the best but prepare for the worst, हमेशा हमेशा। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिए, हमको सीखना है रादर देन मैं साइकोलॉजी पढ़ाऊँ, सोशियोलॉजी पढ़ाऊँ, चाहे मैं history पढ़ाऊँ, चाहे ज्योग्राफी पढ़ाऊँ, हर जगह आपको मैं लिंक करता हूँ, ह्यूमंस को लिंक करता हूँ, आपके ग्रोथ की बात करता हूँ। तो पहला लेक्चर है इसलिए इतना अच्छे से बताने की कोशिश कर, सेकंड लेक्चर ऑनवर्ड हम लोग सिर्फ फैक्ट्स पे ड्रिवन रहेंगे। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, टिल देन बाय बाय। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट करना। आ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then bye bye, have a great and nice day ahead. Sayonara, वादे के साथ मिलूंगा दोबारा।